एक चीज मैंने हमेशा देखी है, मैं जब भी गाओं देहात में जाता हूँ, विजिट करता हूँ, तो मैं अक्सर देखता हूँ कि किसानों के पास वो जो समेकित फार्मिंग यानि की इंटिग्रेटट फार्मिंग का जो कंसेप्ट है, वो शायद हर घर में दिखता है, आप बस्या यह है कि हमारे देश में बहुत सार ऐसे किसान है कि इन चीजों को वो कमर्शली कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, इसको एक कमर्शल फार्मिंग पर नहीं ले जा पाते हैं, कमर्शल गोट फार्मिंग हो, कमर्शल पॉल्ट्री फार्मिंग हो, इन चीजों पर अगर थोड मुर्जिला में जिनके पास हरतरह के एक दो मुर्गिया थी गाए-बैस मुझे पालते हैं लेकिन वह बकरी पालन में उत्रे हैं और उसको अब कमर्शिल लेवल पे कर रहे हैं और अच्छी कमाई कर रहे हैं मार्केटिंग भी बहुत बेहतरीन तरीके से एक लो लेवल से कर रहे हैं और बकरी पालन भी जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर बकरिया शायद ये दो पाथी से अपना कारोबार सुडू किया था तो सब सब न14 पहले हम स्वागत कर लते हैं सर, बिल्कुल ग्रामीन जो सिंपल सधारन शेड होता है, शेड की हाइट थोड़ी सी कम मुझे लगी, लगता है कि इसमें आप पहले कोई और काम करते थे इसमें बकरियां रखना शुरू कर दिये, पहले मुर्गी फारम था, ब्रालर वाली, अच्छा, अब नहीं रखते हैं वो, अच्छा, तो इसलिए इतनी उचाई कम क्यों रखा, पहले गाराई में था ना, तो इसलिए मट्टी का भारान होते हो गया, तो इसलिए दिकत नहीं होती है बकरियों को रखने में, दिकत हुआ तो अभी कितनी बकरियां है आपके पास? छोटा बच्चा मिला के सब 21 हुआ है, चोटा बच्चा मिला के 21 हुआ, अच्छा, कब शुरू किये थे ये, ये लॉकडाउन के करीब में आया थे, पर बाहर आते थे, लॉकडाउन के करीब में आया थे, सुनाए कि दो साथ बेचे थैं साथ खसी कितने वजन की तैयार होगी थी खसी आपकी आठ किलो-9 किलो की जाएंगे लेकिन लोग यह सोच लेते हैं कि चलो गाओं में है थोड़ी सी जगा है तो मुर्गी ऐसी रख लेते हैं एक दो आपकरी पाल लेते हैं पाल लेंगे और साथ सुर्फे किलो के हिसाब से अच्छी खासी कमाई तो अधी के वह निकालते हैं आपने specialist को मंगाया है हमारा नहीं छूटा हुआ है अब धी जो है और खसी आपका साथ रहें हो रहा है इस अब फॉले चर यह लञी हो यह त्वेड़ के आपका थी नमें देंगी यह वाली आपट एसकी उमर क्या एख सब्सक्राइब ने थीच तो थीक है यह थोड़ा बास जानले सुदीर के दार्ड जाता है कि थोड़ी माइचूसे होने दें और तब क्रॉस कराएं तो 10 जिए घ्ला नहीं लैर तो एसलिए अपने मंतब क्रोस कर देता है लेकिन फिर भी बचाना चाहिए कि छो महीना में क्रोस ना हो साइज भी छोटा होगा ग्रोथ भी कम होगा ठोड़ी बकरियां मैचूर हो जाती है क्रोस कराएंगे तो अच्छा रिजल्ट में मिलेगा तो मुर्गियां भी कुछ पाल ने पहले से तो अ आगे आगे सामने जो रूम है उसमें और क्वि續 निक waiver करा अच्छा आहां सर का जो हैआँ पर एक भी किरहांगि दरीन है और इसीमें जो है बकरी को डाल देते हैं बकरिया कम्प्लीटली चराई पर होती हैं और तो अलग से कुछ दाना पानी देते हैं मँदूद नई देइष, इसकी खkemारे हमाने के परशाणी नहीं यह नहीं कोई फरसानी में आम तोर पर जो बकरियां चराई पर आती है उनकी एकसराइज होती है और इसलिए विर्श प्रश्वाइज कम आती है अशा सुधीर सर के साथ घूंते घूंते जो है मैं भी कुछ कुछ सीख्या हूँ और सुधीर सर से बात होती है एक पर मामा ही घय त तो ऐसे और किया परसानी किस परसानी गूएं बिल्कुल पर्शानी नहीं यह खार प्रफाने अब भी आई है और देखिए दर्वाजे पर एक गायवधी है और सर ने थोड़ी देर पहले इसको अपना भूसा उसा दे दिया है सान करके और यहां पर अभी आग जलाने के लिए आप देख रहे थे प्रयास कर रहे तो धुवा करते हैं धुवा करने का मकसद क्या रहता है दर्वाजे पर यह जो है करने का जुगार रखते हैं और बहुत सधारन सा शेड है कहीं कोई इसमें आपको बहुत बड़ी चीज नहीं दीखेगी एक इधर है और एक उस तरफ है जिसमें बक्रियां रहती है और एक तरफ यहां पर देखिए एक यहां पर जो है पहले इसम को बना दिया है बकरी का शेयंग कक्ष थोड़ी हाइट कम है आई थिंक चार फीट के लगभग में तो यह चुकी आपने बलाए मिटी भरते बरते हो गया लेकिन अंदर सर बड़ा अच्छा है मतलब इतनी ठंड है बाहर लेकिन अंदर गर्मी है आग जलते रहता है तो इसको पर लगने तेंगे कहूं कि बाहर इतनी ठंड है और अंदर इतना अच्छा लग रहा है अभी विज़ात का अभी तक होगा अच्छा कहां पर आए जरा कैमरा दिखाया जाए ढूंडा जाए कहां पर जलाते हैं यह अच्छा यहां पर देखिए अरे वाँ देखिए वाओ बाई क्या कंसेप्ट है अब बताएए ना बल्ब ना हीटर एक पैसे का खर्च नहीं और ऐसे पता चल रहा था कि कुछ नहीं है और अभी नहीं हाथ लगाया तो देखिए धूआ उठन लगा और इसी के वज़ा से अंदर में टेंप्रेचर बिल कौन है मामी पपा बाहर राता ता लेकिन अब राता है इसी तरह की परशानियों थे सारा आप वन मैन आर्मी की तरह कर लेते हैं काफी सुबह उठना पड़ता होगा तो साथ बज़े उठते हैं एक गाया जाने समय देना नहीं है दुद बेचते नहीं है दूद अपना घर पानी पिलाने के काम है वो कब कब कर दें चलिए बहुत बढ़िया तो यह जो है दोस्तो छोटी-छोटी इस तरह की जो information होती है बहुत ही काम की होती है और सर्व कितनी असानी से और कितनी मतलब सुलभता से यह काम कर रहे हैं चेहरे पर कोई शिकन नहीं है और देखते देखते दो पाठी से किता संक्या बताया है अभी एक कई से और सोच लिजिए कि अभी हर होली में बेचते भी ह हो गया मंतलů उसे होşa होगा मैं किसके मॉटेलिक भी होगा है किस कारण से बच्चे गोटिटी कराते अमने देखा नहींतली तो वे सबकरिया ने से परीई ». सब जानते ही जो है ब्लैक बंगाल बकरी जो देशी बकरी है उसकी संख्या जो है बहुत तेजी से बढ़ने लगती है तो दोस्तों यह अपडेट था बोजपूर जिला से एक सधारन किसान परिवार का जहां पर ऐसे ही एक वीडियो देख करके और थोड़ा सा गोट फार्मिंग को थोड़ी सी कमर्शली स्केल पर ले जाने की त्यारी चल रही है और अच्छा शुरूआत है हर साल अगर साथ से दस खसी भीग जाती है और साथ सो रुपे किलो के हिसाब से जो है मीट भीग रहा है और ऐसा है कि इन्होंने अपना एक काउंटर खोल लिया से कहीं जाने की भी जरत नहीं है और रोड के ही उस पर लगाते हैं काऊंटर लगाने से हमको फैदा यह होता है कैमारी समय का उचीत मुल मिल जाता है बहुत उचीत मुल मिले मिला और इसी तरह से जो है देहाती परिवेश में जो किसान हैं अगर integrated farming में थोड़ा सा अच्छे तरीके से करेंगे तो बहुत अच्छा पैसा कमाएंगे दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की कुछ नई जनकारी के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत